तो हेलो दोस्तों, आप सब सोच रहे होंगे MIUI 10 beta update 8.12.20 में क्या कुछ नया आएगा। तो मैं आपको सब कुछ इस वीडियो में बताने वाला हूं। जैसे कि आप जानते होंगे इसमें बहुत सारे नए फीचर ऐड करने वाली है xiaomi और कुछ बग्स भी आपको मैं दिखाने वाला हूं इसी वीडियो में। और दोस्तों क्या कुछ फिक्स किया जाएगा वो भी बताऊंगा, तो वीडियो पूरा देखिएगा, फुल सपोर्ट कीजिएगा। और अभी तक आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसी न्यूज़ मैं लाता ही रहता हूँ। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
तो कैसे हैं आप लोग?
तो अगर आप MI forum पे जाते हैं तो वहाँ पे ज़्यादा कुछ नहीं दिया होता है, वहाँ पे सिर्फ बताया जाता है कि क्या कुछ फिक्स होने वाला है। पर दोस्तों अगर आप नाइटली रोम यूज़ करते हैं तो आपको पता चल जाता होगा कि क्या अपडेट आने वाला है, क्या फीचर आपको मिलेगा, क्योंकि नाइटली अपडेट बेटा अपडेट से 3 दिन पहले लॉन्च हो जाता है। अगर ये बेटा अपडेट है 8.12.20 तो 8.12.17 का बेटा अपडेट आ चुका है। तो उसी में से मैं फीचर आपको देख के बता रहा हूँ कि क्या कुछ फीचर आपको मिलेगा और क्या कुछ बग्स फिक्स किए गए जाएंगे। तो दोस्तों आपको मैं बता देना चाहता हूँ MIUI 10 beta update 8.12 में बहुत सारी बग्स हैं और दोस्तों बहुत ज़्यादा फिक्सेस भी करने वाली है MI इस अपडेट में। तो दोस्तों ये अपडेट की सलाह दूंगा कि आप जल्दी से कीजिएगा। दोस्तों कल जो फ्राइडे का अपडेट होगा, दोस्तों फ्राइडे को ये 4 बजे आपको ये अपडेट मिल जाएगा, तो आप कर लीजिएगा। और मैं आपको बता देता हूँ इसमें क्या कुछ नया है। तो दोस्तों आप देख रहे होंगे न्यू वॉलपेपर सेटिंग। तो दोस्तों वॉलपेपर पूरा नया कर दिया जाएगा। जैसा कि आप देख रहे हैं ये सिंपल सा वॉलपेपर है, इसमें ज़्यादा कुछ खास नहीं है। पर अगर आप ये वॉलपेपर को देखेंगे तो यहाँ पे नया इंट्रोड्यूस करने वाली है सेटिंग, तो उसके बारे में ज़्यादा कुछ नहीं बताया गया है। अगर आप यहाँ साइड में देखिएगा तो ये देखिए गाना लिखा है इस पर, मतलब म्यूज़िक प्लेयर। दोस्तों यहाँ जैसा आप देख रहे होंगे न्यू म्यूज़िक प्लेयर। दोस्तों न्यू म्यूज़िक प्लेयर का क्या मतलब है, यहाँ पे गाना के साथ उन्होंने कुछ कोलैब किया है, मतलब कि न्यू म्यूज़िक थीम भी आपको देखने मिलने वाला है बहुत ही ज़्यादा जल्दी। तो दोस्तों ये बहुत ही अच्छी बात है xiaomi की तरफ से। पहले उसने हंगामा के साथ किया, अब गाना के साथ भी कर रही है, तो ये और भी अच्छी बात है। और दोस्तों यहाँ पे जो बग्स है मैं पहले आपको वो बता देता हूँ, उसके बाद फीचर के बारे में आगे बढ़ेंगे हम लोग। तो जैसे कि आप देख रहे होंगे सेटिंग में जैसे ही आप जाते हैं तो यहाँ ऑप्टिमाइजेशन, दोस्तों ऑप्टिमाइजेशन बहुत ही कम कर दी गई है, देखिए 66% है। और दोस्तों अगर आपको मैं नीचे दिखा दूं तो आप ये देख रहे होंगे कि आइकन, दोस्तों आइकन ही लोड नहीं हो रहा है। भाई सेटिंग ऐप ही आपका ख़राब है तो बाकी से क्या उम्मीद कर सकते हैं। दोस्तों हार्डवेयर भी आप देखिएगा तो यहाँ पे हार्डवेयर का भी कुछ इमेज लोड नहीं हो रहा है।
मतलब आपको यहाँ पे बग देखने मिल चुका है सेटिंग ऐप में, तो उसे फिक्स करने वाली है MI। तो दोस्तों ये जो आप बग देख रहे होंगे, देखिए डीप क्लीन है तो डीप क्लीन का यहाँ पे बग आ चुका है, ये आइकन ही शो नहीं हो रहा है हमें, व्हाट्सएप का आइकन नहीं शो रहा है, मैसेंजर कुछ का आइकन ही नहीं शो रहा है, तो इसे इस अपडेट में फिक्स कर दिया जाएगा। और बात करते हैं इसमें पोर्ट्रेट मोड, तो दोस्तों पोर्ट्रेट मोड नहीं आने वाला है, इसलिए आप भूल जाइए पोर्ट्रेट मोड इस अपडेट में नहीं आएगा, क्योंकि आपको न्यू म्यूजिक प्लेयर मिलने वाला है, गेम बूस्टर मिलने वाला है। अगर आप पबजी खेलने के दीवाने हैं तो आप जान जाएंगे कि अगर आप इस साइड में है तो साइड में आपको एक नई सेटिंग मिल जाएगी गेम बूस्टर की, तो उसका भी वीडियो मैं बहुत जल्द लाने वाला हूँ स्पेशली फॉर गेमर के लिए। और बात करते हैं न्यू वॉलपेपर सेटिंग, तो बता दिया मैंने आपको, न्यू म्यूज़िक प्लेयर भी आने वाला है, मतलब नई कुछ इंट्रोड्यूस की जाएगी, उसमें कुछ नए थीम भी ऐड किए जाएंगे। और बात करते हैं क्या कुछ फिक्स किया जाने वाला है। तो दोस्तों ऐप नेम वेयर टर्न्ड, दोस्तों ये जो मैंने आपको बताया वही है, पर इसमें कुछ बदलाव है। जैसे ही आप सेटिंग में जाते हैं, यहाँ डिस्प्ले पे आपको दिखाया गया होगा, ये देखिए साइज, टेक्स्ट एंड साइज। अगर इसे आप लार्ज एक्स्ट्रा लार्ज पे करते हैं तो ये जो टेक्स्ट है, ये टेक्स्ट ये स्क्रीन के बाहर चला जाता है, तो उससे प्रॉब्लम आ जाती थी, तो उसे ही फिक्स कर दिया गया है और ज़्यादा कुछ नहीं दिया गया है। तो दोस्तों अब ब्लैक पैम्पलेट, तो दोस्तों ब्लैक वाला तो मैंने आपको दिखाई दिया कि ये ब्लैक हो जाती है स्क्रीन। दोस्तों आप अगर लॉक स्क्रीन पे भी हैं तो स्क्रीन थोड़ी ब्लैक हो जाती है, फुल स्क्रीन गेस्चर अच्छे से काम नहीं करता है। और optimize, the day of week is now display in the status bar. तो दोस्तों ये क्या है, डे स्टेटस बार इसे कहते हैं हम, और यहाँ जो डे और वीक है वो भी अब शो करने लगेगा। और fixed couldn't manage face data, तो दोस्तों ये फेस डाटा क्या है, अभी तक बहुत सारे डिवाइस में फेस अनलॉक नहीं मिला है, उसी का ये अपडेट है फेस लॉक। जैसा कि अभी तो हमारे में सिर्फ फिंगरप्रिंट है, अगर आपको फेस अनलॉक मिलता है तो वो अच्छे से वर्क नहीं कर रहा था, जिसे फिक्स किया गया है। और कुडंट मैसेज, दोस्तों ये तो बता दिया। Fixed lock screen shown black, तो जैसे ही आप लॉक स्क्रीन पे जाते हैं थोड़ा ब्लैक शो कर देता है, मतलब कुछ देर तक वो ब्लैक ही रहता है, जिससे फिक्स कर दिया गया है। तो दोस्तों उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, क्योंकि इस अपडेट में बहुत कुछ नया आने वाला है। तो मेरी तो सलाह रहेगी कि इस अपडेट को आप ज़रूर कीजिए, अपने डिवाइस में फ्लैश कीजिए। और दोस्तों अगर आपको नहीं पता है कि इसे कैसे फ्लैश करते हैं तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि उसके रिलेटेड भी वीडियो मैं ला दूंगा आपके लिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।